नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम आपके साथ जुड़े हैं बहुत सारे दर्शकों के अनुरोध पर कि लगता है किसी ने कुछ करवा दिया है, सब कुछ ठप सा पड़ गया है, तबाह हो रहा है। तो चलिए समझते हैं कैसे आपको पता चलेगा कि आपके घर में किसी ने कुछ करवाया है, और अगर करवा दिया है तब उससे बचने के लिए क्या करें। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। सबसे पहली बात, जादू टोना जब कोई करवाता है तो कोई दूसरा कोई नहीं करवाता, आपके करीबी, आपके जान पहचान वाले ही आप पर करवाते हैं। ज़्यादातर लोग आपके पहने हुए कपड़े, उतारे हुए जो कपड़े होते हैं उसके थ्रू करवाते हैं। और अगर किसी को वशीकरण करना होगा तो आपके खाने पीने की चीज़ों में जो सामग्री है उसको मिलाकर ही वशीकरण करेगा। ये बात, दो बात तो हमने पहले भी आपको बतलाया है, लेकिन जो जादू टोना होता है वो आपके उतारे हुए कपड़े से ज़्यादातर होता है, या आपके बाल वगैरह ले लिए कट करके। तो चलिए समझते हैं कि कैसे आप समझेंगे कि आपके घर पर किसी ने कुछ करवा दिया है या करवा रहा है। तो आपके घर पर अगर कोई कुछ करवाएगा तो पहला लक्षण है भंवरा। भंवरा का नाम आपने सुना होगा, काले रंग का होता है भंवरा। और अगर आपके घर में भंवरा आए, अब मान लेते हैं घर में अंदर आने का जगह नहीं है, आपके घर के आसपास मंडराए, आप आप खड़े हैं घर से बाहर निकल के, आंगन में है, छत पे हैं, बालकनी में है, आप देख रहे हैं भंवरा घूम रहा है, इसका मतलब है कि आपके घर के ऊपर किसी ने कोई तंत्र क्रिया करवा दिया है। यानी भंवरे का आपके घर में आना, आपके करीब आना, ये बताता है कि आपके घर के ऊपर किसी ने कुछ करवाया है। जहाँ पर तंत्र क्रिया होता है वहाँ पर भंवरा जरूर आता है। बहुत सारे लोग कहते हैं भंवरा पूर्वज होते हैं जो देखने आते हैं अपनों को। ये पूर्वज नहीं होते, ये तंत्र शक्ति होती है जो उस घर में आ जाती है। तो भंवरा पूर्वज नहीं बल्कि तंत्र क्रियाएं हैं, उसके पर परिचायक के रूप में या उसी रूप में वो आया है कि आपके घर में हो रहा है, होगा, हो चुका है। कैसे बचेंगे? अगर आपके घर में भंवरा अभी आया है, कुछ दिन पहले आया है, तो चलिए एक काम कर लीजिए, बहुत सारी मुश्किलें से बाहर निकल आएंगे। पीला वाला सरसों पता होगा आपको, बहुत सारे लोग उसको राई भी कहते हैं, खैर नाम में क्या रखा है, आप पिक्चर देखिए। तो पीला सरसों ले लीजिएगा, लीजिएगा एक मुट्ठी कसकर ले लीजिएगा, एक सवा मुट्ठी जैसे ढेर सारा हो। कपूर का टिकिया थोड़ा सा ले लीजिए और उसको चूरा करके पाउडर बना लीजिए।
पाउडर इसलिए कि अच्छे से जलेगा फिर ये। इसके बाद इसको पाउडर बनाकर आप सरसों में मिक्स कर दीजिए। जो सरसों के दाने आपने लिए हैं उसमें मिक्स कर दीजिए। थोड़ा सा लेकर आठ दस कपूर की टिकिया लेकर उसको चूर के मिक्स कर दें। किसी मिट्टी के बर्तन में इसको ले लें। याद रखिए मिट्टी के बर्तन में लीजिएगा, आपके पूजा स्थान में कोई ना कोई मिट्टी का बर्तन आपको मिल जाएगा, नहीं कोई तो कुछ तो दीपक को दीपक होगा। अब इस मिट्टी के बर्तन में इस कपूर को जलाएंगे तो सरसों भी जलने लगेगा। और इसके बाद जब अच्छे से जलने लगे, आधा से ज़्यादा जल जाए, ध्यान रखिएगा, उसके बाद उसको किसी चीज़ से ढक दीजिएगा हल्का सा, तो वो बुझ जाएगा, उसका जो आग है, और धुआं निकलने लगेगा। पूरा नहीं बुझाना, उसको ऐसा जल दीजिए उसका लौ बंद हो जाए और धुआं निकलने लगे। जब पूरा धुआं निकले तो पूरे घर में घूम घूम कर उसको दिखाइए। यहाँ तक कि आपके घर में जो लेटरिन बाथरूम है वहाँ भी आपको दिखाना है, किचन में, छत पर, बालकोनी में, सारे रूम में घूम घूम कर, आंगन में, चारों तरफ दिखाइए। ये प्रयोग आप जिस दिन भौरा दिखे उसी दिन करें या हर अमावस्या को करें। कुछ ही दिन में आपको फ़र्क महसूस होगा, रिलैक्स महसूस करेंगे, अच्छा फील होगा। वैसे हर सोमवार के दिन जब शाम में आप दिया बाती करते हैं तो दीपक में एक चुटकी सरसों डालकर जलाया कीजिए, पूरे घर में दिखाइए, इससे भी नकारात्मक शक्तियाँ दूर रहती हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें।